वैशे भारत को किसी परढ़ान देज भी कहा जाता है वक्त के साथ हुए बदलाओं ने खेती को भी एडवांस मना दिया है अगर किसान भाई चाहे तो वा एक ही फसल में बढ़िया मुनाफ़ा कमा सकते हैं बहुत सारी ऐसी सब्जियां हैं जो कम समय में शांदार मुनाफ़ा दे कर जाती हैं जिनमें से कुछ किसान ऐसी ही सब्जियों की खेती कर लाखों रुपए मुनाफ़ा कमा रहे हैं वहीं जिले के एक एशे युवा किसान हैं जिन्होंने गाजर टमाटर सिमला में चाद सब्जियों की खेती कर परतिवर्स लाकों रुपए मुनाफ़ा कमा रहे हैं आज इनकी खेती देख दूसरे किशान भी इनी की तरह खेती की ओर आकरसित हो रहे हैं वहीं बारावंकी जिले के बंकी बलाग छेतर के शुकलाई गाउं के रहने वाले युवा किसान संदीप ने चार साल पहले सब्जियों की खेती की सुरुवात की थी जिसमें उन्हें अच्छा लाब देखने को मिला आज वा करीब तीन से चार बिगे जमीन पर गाजर टमाट आदि सब्जियों की खेती कर रहे हैं जिनमें उन्हें परतिवर्ष दो से धाई लाग रुपए मुनाफ़ा हो रहा है वहीं सब्जियों की खेती कर रहे युवा किशान संदीप ने बताया पहले हम प्रामपरिक खेती करते थे उसमें हमें कोई फाइदा नहीं हो पाता था फिर हमने सोचा क्यों ना इन सब से हटकर मुनाफ़े वाली खेती की जाए फिर हमें गाजा टमाटर सिमला मिर्चिक की खेती के बारे में जानकारी हुई उसके बाद हमने गाजा टमाटर की खेती एक विगह से सुरुआ ती जिसमें हमें अच्छा मुनाफ़ा हुआ आज कर तीन से चार विगे जमीन पर गाज ये टमाटर की खेती कर रहे हैं इस खेती में जो लागत है करीब 10 से 12,000 रुपए विगे आती है क्योंकि इसमें पौधे, बीज, लेवर वर जुताई का खर्श थोड़ा आ जाता है वही मुनाफ़ा करीब एक फसर पर 2-5,000 रुपए तक आराम से हो जाता है क्योंकि इस खेती में लागत कम मुनाफ़ा जादा है इसलिए मैं अपने किशान भाईयों से कहना चाहता हूँ और खेती के साथ तोड़ी सब्गियों की खेती करें और अच्छा लाब कमाएं जिसमें लागत 10-12,000 रुपए आती है और मुझे एक फसल पर 2-3,000,000 रुपए मुनाफ़ा हो जाता हूँ भाईयों से मैं कहना चाहता हूँ धान यहों के साथ साथ इसमें सब्गियों की खेती कुछ करें इसमें लागत कम है और मुनाफ़ा अच्छा है अच्छा कमाएं जिससे आए दुगनी होगा अच्छा कमाएं जिससे आए दुगनी होगा